नमस्कार, Prayas IAS ई लर्निंग के प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। मैं एस पी सिंह इतिहास विषय को लेकर के कुछ चर्चा करने के लिए उपस्थित हूँ। पिछले <clears throat> लेक्चर में हमने इतिहास विषय की कुछ विशेषताओं पर चर्चा किया था। आज हम लोग उस टॉपिक को लेकर के चलेंगे जहाँ से स्टार्ट होता है, प्रागैतिहास, प्री हिस्ट्री पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो प्री हिस्ट्री, प्रागैतिहास क्या होता है? प्रागैतिहास एक्चुअली वह इतिहास जिसके एविडेंसेस हमारे पास उपस्थित है, लेकिन केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस उपस्थित है। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के आधार पर लिखा गया इतिहास जिसमें स्क्रिप्ट, लिपि कुछ भी नहीं है, वो प्रागैतिहास कहलाता है। इतिहास से पहले का इतिहास कहलाता है। एक्चुअली यह वह युग है जो आदिम युग, जब मनुष्य ने अभी किसी भी रूप में पढ़ना लिखना नहीं सीखा था, नहीं जाना था। और प्रागैतिहास की शुरुआत होती है पाषाण काल से, क्योंकि इनके बारे में जानकारी का एकमात्र साधन, एकमात्र एविडेंस, एकमात्र स्रोत वो है पत्थर के औजार। तो पत्थर के औजारों के आधार पर जो इतिहास है वो पाषाण काल है और प्रागैतिहास की स्टार्टिंग भी यहीं से होती है। प्रागैतिहास की शुरुआत उस संस्कृति की शुरुआत से करते हैं जब संस्कृति वास्तव में है नहीं और संस्कृति बनने के लिए एक बैकग्राउंड तैयार हो रहा है, एक भाव भूमिका तैयार हो रही है। ठीक है, तो प्रागैतिहास में अगर हम सोचें कि अगर हम लें कि पहला टॉपिक क्या पढ़ाएं, तो पहला टॉपिक ही यही है, आरंभिक बस्तियों का बसाया बसाव, basic establishment of township. Basic establishment of township, आरंभिक बस्तियों का बसाव। तो ये क्वेश्चन के रूप में अगर हम देखें तो देख सकते हैं, what is the process of basic establishment of township. तो वो प्रोसेस इस पाषाण काल में, इस स्टोन एज में हम एक क्रमिक परिवर्तन को जो एवोल्यूशन के क्रम में आगे बढ़ता है, उद्विकास के क्रम में आगे बढ़ता है, उसी उद्विकास का जो रिजल्ट है फाइनल, वो आरंभिक बस्तियों के बसाव के रूप में आता है। इसी का अध्ययन इसमें करना है। तो इसकी शुरुआत करते हैं और शुरुआत हम डिवीज़न करके करेंगे और वो डिवीज़न इस प्रकार से है कि अगर स्टोन एज को हम विभाजित करें तो तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं स्टोन एज को। कैसे? इस प्रकार से। Stone age actually divided in three part. First, Paleolithic means पूरा पाषाण काल।
इसकी स्टार्टिंग अप्रॉक्स फाइव लाख बीसी से मानी जाती है, पाँच लाख वर्ष पहले से मानी जाती है अप्रॉक्स। एग्जैक्ट बीसी की डेट निकलती नहीं है, मिलती नहीं है, तो जो भी वैज्ञानिक विधियों से, वैज्ञानिक तौर तरीकों से पता चलता है, सूचना मिलती है, उसके अनुसार रखा जाता है। तो वो नए नए रिसर्च के अनुसार कभी-कभी चेंज भी हो सकती है, क्योंकि नए साधन मिल जाएं, नए तौर तरीके मिल जाएं तो और एग्जैक्टनेस आता है और पिछला चेंज हो जाता है। सो फाइव लाख बीसी से स्टार्ट होता है पूरा पाषाण काल और ये चलता है करीब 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 टेन थाउजेंड बीसी तक, यानी दस हजार ईसा पूर्व तक, दस हजार वर्ष पहले तक। इस बीच का जो पीरियड है वो पैलियोलिथिक पाषाण काल, पूरा पाषाण काल के नाम से जाना जाता है। इसलिए भी क्योंकि एक बड़ा परिवर्तन इतने ड्यूरेशन में, इतने कालखंड में नहीं दिखाई देता। चेंजेज हैं लेकिन बहुत ही ढूंढने पर बहुत ही सूक्ष्म चेंजेज है, तो इसका भी डिवीजन किया जाएगा, बट ऊपर से अगर देखें तो कोई खास परिवर्तन नहीं दिखा दिखता है। लेकिन एक विशेष परिवर्तन आता है तो फिर इस कालखंड को हम चेंज कर देते हैं और अगला सेक्शन है इसका फिर मीजोलिथिक, इसको कहते हैं मध्य पाषाण काल। उस चेंजेस के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे क्या हुआ है मध्य पाषाण काल। और ये ड्यूरेशन टेन थाउजेंड बीसी से लेकर के और फिर फोर और थ्री थाउजेंड बीसी तक मानी जाती है। परिवर्तन अब जल्दी जल्दी होगा क्योंकि यहाँ तक का जो इतिहास है ये दस हज़ार से पहले फाइव लाख से जो स्टार्ट होता है, यहाँ पर अभी मानव नहीं बल्कि आदि मानवों का इतिहास है। ये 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 भी मनुष्य बने ही नहीं, अभी मानव बने ही नहीं, अभी आदि मानव एप्स का फॉर्म है और मनुष्य नहीं है, तो फिर इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आ रहे हैं। दस हजार बीसी में पहली बार आधुनिक मानव होमोसेपियंस का प्रादुर्भाव हुआ, ऐसा माना जाता है, ऐसा कंसीडर किया जाता है। सो, इसके बाद का जो इतिहास मिलेगा, इसके बाद की जो जानकारी मिलेगी इस संदर्भ में, स्टोन एज के संदर्भ में, फिर वो तेजी के साथ परिवर्तन होगा। जब परिवर्तन एक बार शुरू हो जाता है तो फिर होता ही रहता है, कंटिन्यू होता रहता है। एक बार बात जो समझ में आ जाती है ना, फिर तेजी के साथ आगे की बात समझ में समझ में आती रहती है। एक्चुअली जब बात हमको समझ में नहीं आती है तो फिर काफ़ी देर तक नहीं आती है। ये सामान्य सा प्रैक्टिकली आप समझ सकते हैं, सोच सकते हैं। सो मेसोलिथिक ये नेक्स्ट सेक्शन है, एक बड़ा परिवर्तन हुआ। क्या हुआ अभी जस्ट इसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे। और जो कुछ भी इसमें है, जो चेंजेज आ रहा है, वो चेंजेस काफ़ी अधिक हो जाने के बाद एक नया सेक्शन है, तीसरा पार्ट है इसका, उसको हम कहते हैं नियोलिथिक, यानी कि नवपाषाण काल।
नवपाषाण काल जो करीब सात हजार ईसा पूर्व से, सेवन थाउजेंड ईसा पूर्व से शुरू होता है और ये चलता है दो अथवा तीन हजार ईसा पूर्व तक, two or three thousand BC तक। करीब करीब इसकी स्टार्टिंग या इसकी स्पेशलिटीज, इसकी विशेषताएं न्योलिथिक, ये मेसोलिथिक एज से ही स्टार्ट हो जाती है। मतलब कुछ समय तक ये दोनों संस्कृतियां, ये दोनों विशेषताएं साथ साथ यानी पैरेलल चलती हैं। कैसे चलती हैं उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो करीब दो अथवा तीन हजार ईसा पूर्व तक, जो पाँच लाख ईसा पूर्व से स्टार्ट होता है, यहाँ तक का इतिहास जिसकी जानकारी हमको प्राप्त होती है वो केवल पत्थर के औजारों से प्राप्त होती है। हालांकि कुछ नए नए परिवर्तन के अनुसार कुछ नई नई चीज़ें आती रही हैं और ये कालखंड विभाजित हुआ है, लेकिन मैक्सिमम जानकारी यानी इस इतिहास का मैक्सिमम जो सोर्स है, इस एविडेंस मैक्सिमम, अ, जो सोर्सेज है इसके एविडेंस के लिए वो स्टोन इंस्ट्रूमेंट्स हैं, पत्थर के औजार हैं। इसलिए दो अथवा तीन हजार ईसा पूर्व तक का जो काल है, फाइव लाख बीसी से जो स्टार्ट होता है वो स्टोन एज के नाम से जाना जाता है। अब हम चर्चा करते हैं कि जैसा कि हमने पहले ही वो टारगेट रख दिया है, वो फोकस पॉइंट रख दिया है कि हम लोग को क्या पढ़ना है। हम लोग एक्चुअली पढ़ रहे हैं बेसिक एस्टेब्लिशमेंट ऑफ टाउनशिप, यानी आरंभिक बस्तियों का बसाव। हम लोग पढ़ रहे हैं आरंभिक बस्तियों का बसाव, इसी को फोकस करके हम लोगों को अध्ययन करना है। तो अब यहाँ पर इन मानवों को, आरंभिक मानवों की जो कल्चर है, जो कि वास्तव में कल्चर है नहीं वो, बट कल्चर बनने के एक भूमि तैयार हुई, एक प्लेटफॉर्म तैयार हो रहा है, वहाँ पर क्या स्थिति है, सिचुएशन क्या है। वहाँ की सिचुएशन ये है कि अगर हम देखें लोग अथवा लोगों के समूह के निर्माण की, तो यहाँ पर पैलियोलिथिक में, पूरा पाषाण काल में इंडिविजुअल लाइफ है, एकाकी जीवन है, इंडिविजुअल लाइफ है। इसको कहते हैं एकाकी जीवन। अकेले अकेले अपनी आजीविका चलाने के लिए बस अकेले ही काम करना है, फिर उसको यूज करना है और फिर अगले शिफ्ट के लिए अकेले ही सब करना है। इंडिविजुअल लाइफ है, पहली बात तो ये। केवल पत्थर के औजार हैं यहाँ पर और कुछ बिल्कुल नहीं है। दूसरी बात यह है कि केवल पत्थर के औजार हैं, ओनली स्टोन इंस्ट्रूमेंट्स। इसी क्रम को हम आगे ले जाते हैं। यहाँ पर मेसोलिथिक में क्या कुछ नहीं है। पहली बात तो ये, हालांकि एक क्रमिक उद्विकास के बाद ये अवस्था आई है, बट उस प्रक्रिया पर हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ इतना समझ लें कि जहाँ पर पैलियोलिथिक में इंडिविजुअल, अ, लाइफ स्टाइल है, पहली बार यहाँ पर सामुदायिक जीवन का प्रारंभ हुआ। फर्स्ट टाइम यहाँ सामुदायिक जीवन, यानी कि ग्रुप बना, समूह बना, लोगों का समूह बना, ग्रुपिंग सिस्टम स्टार्ट हुआ। पहली बात तो ये, कुछ लोग बने। अब जैसे कैसे बन सकते हैं, मैं हल्का सा एक प्रकाश डालूं कि यहाँ अकेले अकेले सारे काम करना, तो भाई अकेले करने में कुछ लोगों के साथ मिलकर करने में अंतर है ना। अकेले करने में ज़्यादा कठिनाई है, ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा, मिलकर करने में थोड़ा आसान हो जाएगा, संघर्ष कम हो जाएगा, आराम मिलेगा। ठीक है, इतना तो समझते हैं। अब आप सोचो कि यहाँ पर भारी भरकम औजार लेकर के और शिकार करने चले गए, शिकार पर ही जीवन यापन करना है, जीवन यापन का तरीका वही इनकी संस्कृति का आधार है, इसके अलावा और कुछ करना भी नहीं है, बस शिकार करना है और खाना है, खाना है शिकार करना है, बस ये यही बस कैसी अपनी आजीविका चले, बस आजीविका चलाना और कुछ करना नहीं है। क्लियर? अब अकेला एक आदमी शिकार करने निकल लिया, बड़ा सा औजार लेके थकेले किसी जानवर को दौड़ाए हुए है एकदम बहुत तेजी के साथ। अब इत्तेफाक से जानवर ने गेस किया कि यार ये अकेले आदमी इतना थका हारा हमको, मान लो ऐसा होता है, प्रैक्टिकल करके भी देख सकते हो, मैं मेरा प्रैक्टिकली चीज़ को मैं बोलता नहीं हूँ, ऐसा होता है। अब उसने गेस कर लिया कि यार ये हम मतलब इससे ज़्यादा ताकत और ऐसे ही मैं भाग रहा हूँ बिना मतलब में। अब जो भी उसको आइडिया आया वो पलट गया और उल्टा इसको दौड़ा लिया। अब अब क्या, अभी तक ये उसको दौड़ाए हुए थे, वो इसको दौड़ा रहा है, अब ये भागे, अब किसी तरीके से जान बचा के बचे, बस जा करके गुफा में अपने सेफ हुए। तो सोचने लगे कि यार आज तो कैसे भी बच गए, तो अब यहाँ पे कि क्या करें कि ऐसी नौबत दोबारा ना आए, तब अपने आप आइडिया आएगा, क्योंकि मनुष्य है ना, और मैंने कहा कि मनुष्य अन्य जानवरों से थोड़ा शुरुआत से भी अलग है, और अलग इसलिए है कि मनुष्य के साथ बुद्धि है, जानवरों के साथ भी बुद्धि है, लेकिन मनुष्य के साथ एक विशेष चीज़ जो अन्य जानवरों के साथ नहीं, वो है विवेक यानी इंटेलिजेंस। मनुष्य अच्छा और बुरा समझ के काम करता है, जानवर काम करते हैं वो अच्छा बुरा नहीं समझते हैं। इसी मामले में मनुष्य, अब चूंकि ये मानव है, भले आदि मानव, लेकिन मानव है, आगे वो विकास करके मानव बनेंगे तो कुछ तो वो बीज तत्व पाया जाएगा ना। तो इस क्रम में अब ये सोचने लगे कि क्या ऐसा किया जाए कि दोबारा ऐसी नौबत ना आए यार, कैसे तो आज बच बचा गए। तब अपने आप आइडिया आएगा, अगर हम आज दो या दो से अधिक लोग होते तो ऐसी नौबत ना आती, और ये औजार अगर इतना भारी भरकम ना होता, हल्का फुल्का और तेज होता, तब भी ऐसी नौबत या सुरक्षा की काफ़ी गारंटी थी, सुरक्षित हो सकते थे, नहीं तो ऐसे तो बड़ा खतरा है। अब ये सब आइडिया पर जब वर्क होगा, ऑब्जर्वेशन होगा और बचने के तरीके निकाले जाएंगे, तो फिर ये ग्रुपिंग सिस्टम, सामुदायिक जीवन व्यवस्था की स्टार्टिंग हो सकती है। इसीलिए यहाँ तक पहुँचते पहुँचते अरे लंबा समय लगा यार, चार लाख नब्बे हज़ार वर्षों का लगभग लगभग इधर समय गया, कोई खास परिवर्तन नहीं आया, लेकिन उसके बाद ये परिवर्तन देखने को मिला है। तो काफ़ी समझने का, सोचने का, ऑब्जर्वेशन करने का समय मिला है और लोग किए हैं, तब जाकर के तो सामुदायिक जीवन की स्टार्टिंग हुई है, समूह बना है। दूसरी बात, यहाँ पर केवल पत्थर के औजार हैं और यहाँ पर पत्थर के औजार तो हैं, स्टोन तो है, भाई जो चीज़ आ गई है वो तो रहेगी। आज भी स्टोन के औजार मिलते हैं यार, ऐसा थोड़ा ना कि शुरू हुए तो ख़त्म हो गए। आज आज बहुत कुछ है, फिर भी पुराने वाली चीज़ स्टोन इंस्ट्रूमेंट्स हैं किसी न किसी रूप में है। तो <clears throat> स्टोन के साथ साथ एक नई चीज़ आई है जो इनके हथियारों के लिए कुछ इजीनेस लेके आई है, कुछ आसानी कंफर्टेबिलिटी लेके आई है, और वो है बोन इंस्ट्रूमेंट्स, यानी कि हड्डी के औजार। तो कंफर्टेबिलिटी क्या लेके आई? हड्डी के औजार लेके आई। तो पत्थर के साथ हड्डी यहाँ पर आई, ये नई नई चीज़। अकेले के बाद यहाँ पर सामुदायिक जीवन और पत्थर के औजार के साथ हड्डी के औजार, दूसरी बात ये आ गई, ठीक है। बाकी कल्चर में लगभग चीज़ है, जैसे कि अग्नि के बारे में ये जानते थे लेकिन प्रयोग करना नहीं जानते थे, प्री ये पैलियोलिथिक, वहाँ भी वही स्थिति है, अग्नि के बारे में जानते थे, प्रयोग करना नहीं जानते थे, शिकार करके जीवन यापन करना है वहाँ भी, यहाँ भी। इस सब में कोई आवास की जहाँ तक बात है, रेजिडेंस की बात है, तो ये भी प्राकृतिक आवास है। गुफाओं में, कंदराओं में, नदियों के किनारे, पेड़ों के नीचे, पहाड़ों में अपनी प्राकृतिक सुरक्षा सुनिश्चित करनी है आवास के रूप में। यहाँ भी वही है, बस थोड़ा सा एक डिफरेंस हो रहा है। पहली बार यहाँ पर प्राकृतिक आवास के साथ साथ सेल्फ मेड रेजिडेंस का भी पता चलता है। सेल्फ मेड पहली बार स्तंभ गर्त के रूप में, स्तंभ गर्त पिलर पिट्स के रूप में कुछ खुद का स्वयं का बनाया हुआ स्थान तैयार हुआ है इनके रहने के लिए मैदानी भागों में जब लोग भाग के आए हैं, ठीक है। तो कुछ यहाँ पर बनाना सीख लें, इतना ये परिवर्तन आया है, ठीक है। तो दूसरी चीज मध्य पाषाण काल में क्या, अब यहाँ पर तो केवल शिकार करना और आजीविका चलाना, यहाँ पर एक नई चीज लेके आए हैं। पहली बात हड्डी तो हो ही गई, दूसरी बात क्या आई है यहाँ पर, दूसरी बात आई है यहाँ पर पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री। पहली बार पशुओं को पालना मध्य पाषाण कालीन के लोगों ने सीखा। पहला पाला गया पशु कुत्ता था, फिर बकरी थी, फिर भेड़ थी, फिर चौथे नंबर जो है लगा लेना अपना, क्योंकि तीन तो कन्फर्म है, एक क्रम से यही है। पशुपालन आया पहली बार, एक बड़ी कल्चर के फील्ड में एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है, हालांकि बहुत सिस्टमेटिक नहीं है लेकिन हुआ है, और वो है कब्रिस्तान का पता चला। पहली बार कब्रिस्तान का पता चला है। लोग मरे हुए लोगों को यानी डेड बॉडीज को दफनाना जानने जानते थे, यानी कि दफनाना शुरू कर दिए। हालांकि वो सिस्टमेटिक नहीं है। सिस्टमेटिक यह है कि लोग उत्तर दक्षिण दिशा में रख करके शवों को दफनाते हैं। जनरली यहाँ पर पहली बार शुरू हुआ तो पूर्व पश्चिम में शुरू हुआ, ठीक है। कुछ स्थान है जहाँ से ऐसे प्रमाण मिले हैं, ठीक है। और <clears throat> ऐसे प्रमाणों को हम बताएंगे भी जो नई नई चीज़ें आ रही, जैसे कि हड्डी के औजार, नई नई बात यहाँ पर आई है। अब हड्डी के औजार जो नई बात आई है तो ये इसके प्रमाण दो जगहों से मिले हैं। एक सराय नाहर राय, जो इलाहाबाद के पास एक जिला प्रतापगढ़ है, प्रतापगढ़ में एक गांव है सराय नाहर राय, तो एक सराय नाहर राय एक गांव है और एक गांव है महदहा। सराय नाहर राय से हड्डी के भी हिरण के हड्डी के औजार मिले हैं, हिरण के हड्डी के औजार। और महदहा से हिरण श्रृंग के छल्ले मिले हैं, यानी कि हिरण सिंग सिंग के छल्ले। हिरण की सींग एक है ना, एक प्रजाति आती है, बड़े बड़े सींग और ऐसे सर्कुलर है ना, गोलाकार होती है और नुकीली भी होती है, तो इसका औजार के रूप में भी यूज किया। आजकल भी लोग यूज करते हैं, हालांकि ओरिजिनल नहीं पाते तो लकड़ी का उस फॉर्मेट में बनवा करके डेकोरेशन के लिए अपने घरों रूम लगाए रखते हैं। तो हिरण की हड्डियों के औजार महदहा से मिले हैं, सराय नाहर से मिले हैं, और हिरण सिंह के छल्ले, उनके सींग के जो छल्ले हैं, रिंग्स हैं, वो महदहा से मिले हैं। दूसरी नई बात जो आई है, स्तंभ गर्त, इनके द्वारा निर्मित आवास स्तंभ गर्त के रूप में, इसका प्रमाण मिला है यहीं से, सराय नाहर राय और महदहा से, यहाँ से इसके प्रमाण मिले हैं, ठीक है। इसके बाद जो और न पशुपालन, animal husbandry, animal husbandry actually इसके प्रमाण मिले हैं राजस्थान के बागौर से और मध्य प्रदेश के आदमगढ़ से इसके प्रमाण मिले हैं। तो कुछ ऐसे प्लेसेज हैं, कुछ ऐसे साइट्स हैं जहाँ से ये प्रमाण, एविडेंसेस हमें प्राप्त होते हैं इन परिवर्तनों के, ठीक है। तो इससे लगता है कि अब ये लोग अपने जीवन में अस्थायित्व लाने के लिए कुछ कर रहे हैं। अस्थायित्व तो कंप्लीटली नहीं आया है, लेकिन अस्थायित्व आने के क्रम में कम से कम एक कदम आगे बढ़े। जो पहले की स्थिति है, पेलियोलिथिक की स्थिति है, पुरा पाषाण काल की स्थिति है, वो नहीं है, उससे कम से कम आगे है, ठीक है। और एक और बड़ी चीज़ पर हम इस मध्य पाषाण काल में चर्चा करना चाहेंगे, और वो बड़ी चीज़ वो चेंजेस के रूप में है पत्थर के औजार। देखो, पूरा पाषाण काल में इसको हम हटा दे रहे हैं क्योंकि आप लोगों ने लिख लिया होगा या देख लिया होगा, समझ लिया होगा। पूरा पाषाण काल में जो पत्थर के औजार थे, तो पहली बात तो यह है कि पत्थर कौन सा यूज करते थे। तो पूरा पाषाण काल में जो पत्थर यूज होता था वो होता था क्वार्टजाइट। ये बहुत अच्छा पत्थर तो नहीं माना जाता था, बट हाँ आगे जो पत्थर यूज है उसकी तुलना में बहुत अच्छा नहीं माना, बाकी तो औजार बनाने लायक होता था, तो क्वार्टजाइट पत्थर का। और दूसरी बात, जो औजार बनाते थे वो औजार बहुत ही भारी होता था, हैवी। और दूसरी बात, वो औजार बहुत ही रफ होता था, यानी कि भद्दे बेडौल, तो मोटे भद्दे बेडौल भारी औजार होते थे, बहुत सिस्टमेटिक नहीं होते थे और बहुत अच्छा पत्थर भी ये यूज करते थे यहाँ वाले पूरे पूरा पाषाण के। यहाँ पर इसमें एक चीज ये चेंजेस दिखाई दिया, और शायद यही चेंजेस जो इन औजारों को प्रयोग में जो चेंजेस आया है वही चेंजेस, वही परिवर्तन मीजोलिथिक अर्थात मध्य पाषाण काल का नेतृत्व करता है, लीडिंग करता है। क्या मध्य पाषाण काल एग्जिस्टेंस में आया कैसे? एक्चुअली एग्जिस्टेंस में आने लाने के लिए एक रिसर्चर्स जिम्मेदार हैं जिन्होंने खोज करके ये चीज़ बताई कि कुछ नया हो गया है, और उनका नाम है सी एल कार्लाइल। हम यहीं पर लिख दे रहे हैं सी एल कार्लाइल। अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में, 1867 में सी एल कार्लाइल ने विंध्य क्षेत्र से, सी एल कार्लाइल ने कहाँ से, इसको हटा दे रहे हैं, विंध्य क्षेत्र से, विंध्य क्षेत्र यानी कि ये मध्य भारत, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का भी कुछ मिर्जापुर जैसा क्षेत्र इसमें शामिल है। विंध्य क्षेत्र से कुछ ऐसे पत्थर के औजार प्राप्त किए जो अति सूक्ष्म और तेज थे, माइक्रो एंड शार्प। इन औजारों को, जो अति सूक्ष्म औजार थे जो सी एल कार्लाइल ने प्राप्त किए, उन औजारों को इन्होंने कहा माइक्रोलिथिक। और यही माइक्रोलिथिक मध्य पाषाण काल का प्रतिनिधित्व करते हैं, लीडिंग करते हैं। यही माइक्रोलिथिक ही मध्य पाषाण काल को अस्तित्व में लाने के लिए, एग्जिस्टेंस में लाने के लिए जिम्मेदार हैं। ठीक है, तो मेसोलिथिक में माइक्रोलिथिक, अब माइक्रोलिथिक में क्या था? माइक्रोलिथिक में था बाणाग्र यानी कि एरोहेड, माइक्रोलिथिक एरोइड बाणाग्र, तिकोने, नवचंद्राकार, ये बाणाग्र थे। जैसे कि बाणाग्र तीर का अगला हिस्सा तिकोने हो गए तो इस प्रकार से होगा, इतना हिस्सा नवचंद्राकार था, लूनेट शेप्ड अगर होगा तो ऐसे होगा इस प्रकार से, ठीक है। तो बाणाग्र मिले और इन्हीं औजारों के कारण ये मध्य पाषाण काल आया है, ठीक है, या इसका एक्सिस्टेंस है, अस्तित्व है। क्लियर? तो इस तरीके से ये चेंजेस यहाँ पर दिखे हैं जो यहाँ से हटके हैं। तो यहाँ पर तो बिल्कुल आदि मानव की स्थिति, यहाँ पर आदि मानव ही है नहीं, यहाँ पर आदि मानव नहीं है, यहाँ पर मानव है, इसीलिए इतना बड़ा परिवर्तन दिख रहा है, क्योंकि पहली बार आधुनिक मानव होमो सेपियंस का जो प्रादुर्भाव है, जो आज के मानव के रूप में है, वो टेन थाउजेंड बीसी में हो चुका है, यानी कि last of palaeolithic, last of palaeolithic, palaeolithic के अंत में, पूरा पाषाण काल के लास्ट में टेन थाउजेंड बीसी में लगभग होमो सेपियंस सेपियंस आ चुका है, ठीक है। इसके पहले आदि मानव जो प्रिमिटिव वर्ग के जीव थे, मानव जैसे प्राणी कह सकते हो आप उनको, होमोनिड्स के रूप में थे, वही हैं, अभी कंप्लीट मानव नहीं है, जैसे कि Ramapithecus, Australopithecus, Homo erectus, Sinanthropus, Neanderthal वगैरह वगैरह। लास्ट में आए होमो सेपियंस। होमो सेपियंस की भी तीन वैरायटी थी भाई, क्रोमैग्नन, ग्रिमाल्डी, चांसलेट। क्रोमैग्नन अत्याधुनिकतम मोस्ट मॉडर्न मानव था, इसी का आज के मानव प्रजाति में तब्दील हुआ, बाकी तो अन्य लोग ऐसे डेवलप नहीं कर पाए, ग्रिमाल्डी एंड चांसलेट जैसे लोग, ठीक है। तो यहाँ पर मानव है, यहाँ पर आदि मानव, आदि मानव में कोई नया परिवर्तन नहीं दिखा है, इसमें दिखा है परिवर्तन। यहाँ भी हुआ है, लेकिन टेक्नोलॉजिकल औजार के बनाने में परिवर्तन दिखा है पैलियोलिथिक में, थोड़ा शार्प करने में, हल्का करने में, बाकी और कोई रहन सहन कल्चर, यहाँ पर थोड़ा कल्चर चेंज भी आता है। और इसी क्रम को हम आगे बढ़ाते हैं, नियोलिथिक लेके जाते हैं, तो जो चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं, नई चीज़ें आई हैं क्रम से अगर हम उसको जानें तो पहली बात जैसे कि अग्नि की बात करो, यहाँ अग्नि की जानकारी है, प्रयोग करना नहीं जानते। यहाँ भी मेसोलिथिक में भी ये बात है, अग्नि की जानकारी है, प्रयोग करना नहीं जानते। लेकिन पहली बार नियोलिथिक में, नवपाषाण काल में अग्नि की जानकारी है, लेकिन प्रयोग करना नहीं जानते, यूज नहीं है और नॉलेज है, जानकारी है। दूसरी बात, पहली बार नवपाषाण काल में एग्रीकल्चर, का पता चला है। करीब सात हजार ईसा पूर्व में, सेवन थाउजेंड बीसी में पहली बार मेहरगढ़, जो वर्तमान पाकिस्तान के बलूचिस्तान वाले प्रांत में पड़ता है, मेहरगढ़ से हमें जौ और गेहूं के साक्ष्य मिले हैं सेवन थाउजेंड बीसी में। ये भारत में गेहूं अथवा जौ का प्राचीनतम साक्ष्य है। हालांकि इसका प्राचीनतम साक्ष्य विश्व की अगर बात करें तो साढ़े बारह हजार ईसा पूर्व मिस्र का वाडा कुब्बानिया है, भारत नहीं है। लेकिन अगले स्टेप पर देखें, धान अथवा पैडी के जो प्रमाण मिले हैं उसका प्रमाण मिला है करीब साढ़े छः हजार ईसा पूर्व में, वो भी इलाहाबाद के पास कोल्डिहवा से, साढ़े छः हजार ईसा पूर्व में। साढ़े छः हजार ईसा पूर्व में कोल्डिहवा से मिला है। ठीक है, तो इसको मैं थोड़ा सा जल्दी से मैं आपको बता दूं, शायद इसमें कुछ आ गया, ठीक, ओके। तो सिक्स <clears throat> साढ़े छः हजार, छः हजार पाँच सौ ईसा पूर्व में बीसी में कोल्डिहवा धान के प्रमाण मिले। यह प्रमाण धान का अथवा चावल का भारत में प्राचीनतम तो है ही, लेकिन यह प्रमाण न केवल भारत में प्राचीनतम है, अपितु पूरे विश्व में धान का अथवा चावल का प्राचीनतम प्रमाण है। मीन्स विश्व को चावल की देन भारत की है। हालांकि एक नई रिसर्च हुई है और नई रिसर्च ये कहती है करीब आठ हज़ार ईसा पूर्व में एक स्थान है लहुरादेव, इलाहाबाद के पास ही है। लहुरादेव में सबसे पहले चावल के प्रमाण, धान के प्रमाण मिले हैं और ये चावल के प्राचीनतम प्रमाण विश्व में भी हैं और भारत में भी है, और भारत में अनाज के पहला पहला प्रमाण, प्राथमिक प्रथम प्रमाण यही लहुरादेव है। तो अगर आठ हज़ार ईसा पूर्व में तो माना जाना चाहिए। तो रिसर्च में है सब ठीक है, लेकिन इस पर क्वेश्चन अगर इस प्रकार से आता है कि आधुनिक रिसर्च या न्यू रिसर्च के अनुसार प्राचीनतम तो तो ठीक है, लेकिन अभी इसको बहुत प्रमाणिक रूप से रखा नहीं गया है, इसलिए सामान्य रूप से अगर पूछा जाए कि प्राचीनतम तो फिर तो मेहरगढ़ ही माना जाएगा, अगर आधुनिक रिसर्च के अनुसार या नए रिसर्च के अनुसार नाम ना लिया जाए तो। सो तो उसको भी आप नोट कर सकते हैं कि नए रिसर्च के अनुसार धान अथवा चावल के प्रमाण, प्राचीनतम प्रमाण अब लहुरादेव जो इलाहाबाद के पास है वहाँ से माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि आठ हज़ार ईसा पूर्व में वहाँ से ये प्राचीनतम प्रमाण मिल चुका है। ठीक है, ओके। तो यहाँ पर कृषि है, एग्रीकल्चर, हालांकि पीरियड न्यूलिथिक ही है, तो अग्नि का प्रयोग करना सीख गए, कृषि ये हो गया। अब यहाँ पर पत्थर के साथ साथ हड्डी आए थे मेसोलिथिक में, और यहाँ पर खैर हड्डी तो उतना इम्प्रूव नहीं किया, पत्थर तो है। पहली बार धातु का प्रयोग हुआ, यानी कि मेटल्स, मेटल्स में कॉपर, पहली बार कॉपर।
धातु का प्रयोग किया गया। फिर इसके बाद चाक, पहली बार मिट्टी के चाक, सॉरी चाक, चाक पर मिट्टी के बर्तन बने फर्स्ट टाइम। लाल मृदभांडों का पता चलता है, रेड कलर्ड पोट्रीज नवपाषाण काल में लाल मृदभांडों का पता चलता है, ठीक है। और चाक से तात्पर्य है पहिया, एक प्रकार से पहिए का आविष्कार हो गया। तो पहिए का आविष्कार भी हम नियोलिथिक एज में मानते हैं। पहिए के आविष्कार से ट्रांसपोर्टेशन भी थोड़ा आसान हुआ और बाकी ये मिट्टी के बर्तन वगैरह तो बनाए ही जाने लगे, ठीक है। दूसरी बात, आवास पर आ जाते हैं। अगर हम आवास पर आते हैं तो अब ये जो प्राथमिक आवास था मेसोलिथिक एज में, यानी मध्य पाषाण काल में, स्तंभ गर्त, इसी को थोड़ा मॉडिफाई कर दिया गया और अब गर्त आवास के रूप में पता चलता है। गर्त आवास है गड्ढे में ही बना, लेकिन उसको मॉडिफाई कर दिया गया, थोड़ा सा आ, जो स्तंभ गर्त सफोकेटेड और थोड़ा सा परेशानियों से भरा होता था, अब गर्त आवास को थोड़ा सा ओपन कर दिया गया, यानी पिलर्स को हटा करके किनारे लगा करके और उसको थोड़ा सा खुला खुला कर दिया गया, ठीक है। तो गर्त आवास के प्रमाण मिले, कश्मीर से इसके साक्ष्य मिलते हैं। कश्मीर से बुर्जहोम है, बुर्जहोम से इसके प्रमाण मिले हैं, बुर्जहोम से कब्रिस्तान के भी प्रमाण मिले हैं। और ऐसा कहा जाता है, ऐसा प्रमाण मिला है कि एक कब्र ऐसी मिली जहाँ पर मानव के साथ कुत्ते दफनाए जाने के प्रमाण मिले हैं, जो कश्मीर के राजधानी श्रीनगर से 16 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में है और कश्मीर के राजधानी श्रीनगर से 41 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में गुफकराल नामक एक स्थान है, वहाँ से भी इसके प्रमाण मिले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पहिए का आविष्कार हुआ, गर्त आवास, कृषि, धातु, अग्नि का प्रयोग, ठीक है, इतनी सारी नई चीज़ें यहाँ आई हैं। और सबसे महत्व की बात कि समूह सामुदायिक जीवन का आरंभ मेसोलिथिक यानी मध्य पाषाण काल में हो गया था। यहाँ पर आकर के हुआ है समूह का समूह, समूहों का समूह बना, ग्रुप ऑफ द ग्रुप्स, यहाँ पर ग्रुप ऑफ द ग्रुप्स बना और इसी को हम कह सकते हैं पहली बार गांव बसे, आरंभिक बस्तियों का बसाव हुआ, बेसिक एस्टेब्लिशमेंट ऑफ टाउनशिप, जिस बिंदु पर हम लोग चर्चा कर रहे थे, एक साधारण चर्चा यहीं पर किए, इसको डिटेल में हम लोग आगे की कक्षाओं में पढ़ेंगे। बस आज की क्लास यहीं तक, धन्यवाद।